गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे गवर्नमेंट जॉब के बारे में। सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से एक नया वैकेंसी आया है 2021 का। तो आज की वीडियो में आपको इसके बारे में पूरा डिटेल में बताऊंगा, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर दो, बेल आइकन दबा दो, ऑल पे सिलेक्ट कर दो, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो को शुरू करते हैं। मैं आपको बताता हूँ one by one. So friend, controller and auditor general, इसके तरफ से आपका वैकेंसी आया हुआ है। टोटल आपका 10,811 पोस्ट का वैकेंसी इसमें आया हुआ है। इसमें आपका जो है कोई भी एग्जाम नहीं है, कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं है और आपका इसमें कोई इंटरव्यू भी नहीं है। डायरेक्ट आपका इसमें सिलेक्शन होने वाला है। तो आज के वीडियो में आपको इसके बारे में पूरा डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। सबसे पहले तो मैं शाउट आउट देना चाहूँगा हमारे एक व्यूअर को, अंकित जी इनका नाम है, हमारे सब्सक्राइबर हैं। इन्होंने मुझे सुबह ही मेल करके बताया था इस वैकेंसी के बारे में कि आप इस पे वीडियो बनाइए, इसीलिए मैं ये वीडियो लेके आया हूँ आपके लिए, ठीक है, आप सभी के लिए। तो इसमें मैं आपको बताऊंगा ये वैकेंसी क्या है, कैसे आपको अप्लाई करना है, पूरा डिटेल क्लियर कट इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। तो अगर आप भी चाहते हैं कि मैं भी आपको शाउट आउट दूँ, आपका भी नाम जो है अपने वीडियो में शामिल करूँ, तो आपको कमेंट करना होगा कि किस टॉपिक पर आप मुझसे वीडियो बनाना चाहते हो। मैं उस टॉपिक पर आपका वीडियो बनाऊँगा और आपका नाम शाउट आउट भी कर दूंगा वीडियो में। ओके फ्रेंड्स, I hope आपको समझ में आया होगा। सो फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख सकते हैं हम लोग आ चुके हैं इसके Official Notification पे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा। जैसे ही आप cag के Offical Website पे जाओगे वहाँ पे आपको डाउनलोड करने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो सेम इसी तरीके का नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा। तो काफ़ी लोगों को जो है इसी पे डाउट है, यही नोटिफिकेशन पे डाउट है कि ये वैकेंसी है भी या नहीं, क्योंकि जैसे कि आपको पता होगा cag का जितना भी पोस्ट का वैकेंसी आता था वो एसएससी के थ्रू सिलेक्शन होता था उसमें, ठीक है, एसएससी में ही उसका सिलेक्शन होता था, अलग से cag अपना वैकेंसी नहीं निकालता था। लेकिन इस बार जो है कुछ अलग हुआ है, ये नोटिफिकेशन उनके ऑफिशियल साइट से डाउनलोड किया गया है। तो इसी पे काफ़ी लोगों का डाउट है कि ये वैकेंसी है या नहीं है या कुछ और ही है। ओके, इस वीडियो में आपको बता देता हूँ कि ये वैकेंसी नहीं है, ठीक है, ये कोई भी वैकेंसी नहीं है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं सब्जेक्ट में इन्होंने क्या लिखा है, इनवाइटिंग कमेंट्स, ठीक है। आपने बहुत सारे नोटिफिकेशन देखे होंगे तो उसमें लिखा हुआ होता है इनवाइटिंग कैंडिडेट्स, और इसमें क्या लिखा है, inviting comments. Inviting comments on the proposed recruitment rules to the post of auditor और accountant level 5 in pay matrix. Okay, ये कमेंट्स को इनवाइट कर रहे हैं, आप उनको कमेंट करके बताइए कि जो भी इन्होंने प्रपोज रिक्रूटमेंट रूल्स निकाले हुए हैं क्या वो सही है या नहीं, ठीक है। ये जो पूरा नोटिफिकेशन आया है इसके बारे में आपको उनको कमेंट करके पोस्ट करके बताना है अपने कमेंट्स कि क्या है उन्होंने जो नोटिफिकेशन निकाला है सही है या गलत है, जो भी अपने हिसाब से वहाँ पे आपको उनको भेजना है, ठीक है। इसीलिए इस नोटिफिकेशन में आपको ऑनलाइन अप्लाई करने का कोई भी लिंक नहीं दिया गया है, कुछ भी इसमें आपको मेंशन नहीं किया गया है कि आपका सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा वगैरह वगैरह। ओके, लेकिन फिर भी काफ़ी लोगों को डाउट क्यों हुआ, चलिए मैं आपको आगे बताता हूँ। अब काफ़ी लोगों को यहाँ पे डाउट हुआ, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑडिटर का इसमें आपको दिख रहा होगा 6409 पोस्ट का वैकेंसी, ऐसा यहाँ पे दिखाया गया है।
यहाँ पे आप देख सकते हैं सैलरी उनतीस हज़ार दो सौ से लेके बयानवे हज़ार तीन सौ रुपये पर मंथ तक सैलरी दिखाया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं एज आपका मिनिमम अठारह साल, मैक्सिमम सत्ताईस साल दिया गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कोई भी ग्रेजुएट कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है, इसमें आपका कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। तो कुछ इस तरीके का देख के काफ़ी लोग इसमें कन्फ्यूजन हो गए कि ये वैकेंसी आया है, कैसे आपको अप्लाई करना है वगैरह वगैरह। और यहाँ पे सब लोग लिंक के लिए देख रहे हैं कि ऑनलाइन कब से अप्लाई करना है, और काफ़ी लोग बोल रहे हैं कि इसको अप्लाई करने का लास्ट डेट 19 फरवरी 2021 है, तो लिंक कहाँ है अप्लाई करने का, तो ऐसा तो कोई लिंक है ही नहीं, तो ये वैकेंसी है ही नहीं, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको वीडियो के शुरू में ही बता दिया है कि ये इन्वाइट्स कर रहे हैं कमेंट्स को, ओके, ना कि कैंडिडेट्स को। और दूसरा काफ़ी कन्फ्यूजन करने वाला चीज़ यहाँ पे दिया हुआ है, 50% of the vacancies filled by promotion और 50% of the vacancies filled by direct recruitment. तो इसलिए मैंने आपको टाइटल में लिखा हुआ है कि no exam no fee no interview, मतलब Direct recruitment ये ले रहे हैं, तो ऐसा तो कभी एग्जाम होता नहीं है। जैसे कि आपको पता है सेंट्रल गवर्नमेंट का पोस्ट है, तो ऐसा कभी नहीं होगा कि उसमें इंटरव्यू भी ना हो और आपका एग्जाम भी ना हो और एप्लीकेशन फ़ी भी ना हो, ऐसा तो कभी हो ही नहीं सकता, ठीक है। इसलिए ये वैकेंसी नहीं आया हुआ है, आप बिल्कुल भी कंफ्यूजन में मत आइए। और कोई आपको लिंक देता है अप्लाई करने का तो बिल्कुल भी अप्लाई मत करिएगा, आपका पैसे वेस्ट हो जाएंगे, आपकी जो डिटेल्स है वो भी उसके पास चली जाएगी, ठीक है। तो इन सारी चीज़ों से बच के रहिए, इसलिए मैं वीडियो लेके आया हूँ। बहुत ही बड़ा यहाँ पे फ्रॉड हो सकता है, ठीक है, तो इससे बच के रहिएगा। ये उन्होंने सिर्फ प्रपोज्ड रिक्रूटमेंट का जो रूल्स है वो निकाला गया है, ये नोटिफिकेशन निकाला गया है कि आप बताइए कि ये ऐसा नोटिफिकेशन होना चाहिए या नहीं, जो भी आपको लगता है उस रिक्रूटमेंट के बारे में बताइए उनको। हो सकता है फ्यूचर में वैकेंसी आए, लेकिन अभी इसका कोई भी ताल्लुक नहीं है, कोई भी वैकेंसी नहीं आया हुआ है। ओके फ्रेंड्स, I hope आपको समझ में आया होगा। उसी प्रकार से यहाँ पे आप देख सकते हैं अकाउंटेंट्स पोस्ट के लिए भी आपका 4402 पोस्ट का वैकेंसी आया हुआ है। सेम एज ऑडिटर के लिए जो भी मांगा गया था इसमें भी वही मांगा गया है, और इसमें भी वही मेंशन किया गया है कि 50% जो वैकेंसी फिल होंगी वो डेपुटेशन के बेस पे होगी, प्रमोशन के बेस पे होगी, और आपका जो 50% है वो आपका Direct recruitment के थ्रू होने वाला है। तो इस तरीके का नोटिस आया हुआ है, मैंने आपको डिटेल में समझा दिया है। ओके, इस तरीके का अभी कोई भी रिक्रूटमेंट नहीं आया है, ठीक है फ्रेंड्स। तो कोई वीडियो में अगर आपको अप्लाई करने का लिंक देता है तो बिल्कुल भी वहाँ पे क्लिक मत करिएगा, आपके पैसे बर्बाद हो सकते हैं, आपके साथ फ्रॉड भी हो सकता है, ठीक है। ऐसा कोई वैकेंसी अभी नहीं आया हुआ है, हो सकता है फ्यूचर में जब भी आए मैं आपको उस समय अपडेट कर दूंगा, पूरा डिटेल में समझा दूंगा उस नोटिफिकेशन के बारे में। ओके फ्रेंड्स, I hope आपको सारी चीज़ समझ में आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, और कुछ कमेंट होगा तो कर देना फ्रेंड। तब तक के लिए अपना ध्यान रखना। Good bye.